सल्मान खान आज बॉलिवुट के सबसे बड़े सूपर स्टार्स में से एक हैं लेकिन उन्होंने फैंस के बीच अपनी एक अलग ही पहचान बनाई है सल्मान खान की फिल्में पिछले कुछ समय से भले ही बड़ी हिट साबित ना हो पा रही हूँ लेकिन फिर भी जबरदस्त कमाई करती है सल्मान जितना फिल्मों से कमाते हैं उससे 10 गुना जादा अपने बिजनेसेस और अपनी कमपनीस से वो कमा लेते हैं तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सल्मान खान कितनी कमपनीस के मालिक हैं तो आईए करते हैं शुरू नमबर एक Being Human Being Human नाम किसने नहीं सुना सालों पुरानी Being Human Charitable Trust 2007 में लॉंच होई थी इसके बाद 2019 में Being Human Clothing लॉंच होई जिसकी 15 कंट्रीज के Across Stores हैं इन Stores में Jewelry, Men's Wear और Women's Wear के साथ साथ Fashion की कई सारी चीज़ें उपलब्द हैं और इनकी Human E-Bicycle नाम से Electric Cycles की भी अच्छी खासी रेंज है नमबर दो TV Production House सल्मान खान का SK TV नाम का एक Television Production House है जिसमें सल्मान खान Paris-Based Media House Benny Jai Group के साथ Partnership में हैं ये Production House The Couple शर्मा शोओ और नच बलिये और The Big Picture Show को प्रोड्यूस कर चुका है नमबर तीन SKF SKF एक Indian Film Production और Distribution Company है इससे सल्मान खान ने 2011 में Establish किया था ये Production House बजरंगी भाईजान, Race 3, राधे, Notebook, Hero, लव यात्री और चिल्लर पार्टी जैसी और भी कई मूवीज प्रोड्यूस कर चुका है जिसमें से 2011 में चिल्लर पार्टी फिल्म को National Award भी मिल चुका है और Untim The Final Truth मूवी भी इसी Production House से प्रोड्यूस होने वाली है सल्मान खान पूरे इंडिया में जिम खोलने का इरादा सालों पहले ही बना चुके थे और इसी के चलते इन्होंने डैली, मुंबई, पुने, चैन्ने और हैदराबाद जैसे कई शहरों में अपने जिम भी शुरू किये और धीरे धीरे इंडिया में इनका टार्गेट 300 जिम खोलने का है और ये टार्गेट पूरा भी हो सकता है भहिया वो सल्मान खान है कुछ भी कर सकते है नमबर पांच जैरारी 2018 में सल्मान खान ने जैरारी नाम के 100% manufacturing rights acquire कर लिये थे जैरारी 25 साल पुरानी fitness equipment manufacturing company है जो एक महिने में लगभग 100 जिम को equipments provide करती है सल्मान खान ने जरारी को being strong नाम से relaunch किया था सल्मान ने ऐसा इसी लिए किया क्योंकि वो इंडियन्स के लिए fitness material affordable बनाना चाहते हैं being strong treadmill, dumbbells, air bikes और chest press जैसे और भी equipment ये company बनाती है और लगभग 175 से भी जादा gyms में इस company के material installed है सल्मान खान यात्रा.com के सिर्फ brand ambassador ही नहीं बलकि इस company के 5% stock holder भी थे और इतना ही नहीं यात्रा.com से सल्मान खान की NGO being human को भी फायदा होता था क्योंकि यात्रा.com कस्टमर से उनके हर transaction पर being human को donate करने को बोलती थी नमबर साथ brand endorsements 2018 में Duff & Felf की एक report के हिसाब से सल्मान खान की brand value 55.8 million dollar है बहुत सी companies जैसे Suzuki, History TV, Dixie Scott, Wheel, Pepsi, Thumbs Up और Mountain Dew जैसी और भी कई companies का चेहरा सल्मान खान है नमबर आठ Fresh कुछ वक्त पहले ही सल्मान खान ने Fresh नाम से एक brand launch किया है जिसमें personal care और personal hygiene के products जैसे hand sanitizers उपलब्द है जल्द ही कुछ और नए products ये बाजार में लाने वाले है नमबर 9 Digital World साल 2017 में सल्मान खान ने smartphone company being smart का registration करवाया था इस company के तहत इनका mission middle class families के लिए smartphones उपलब्द कराना था इसके साथ ही being in touch नाम से एक app launch हो चुकी है जिसके 5 लाग से भी जादा download हो चुके है साथ ही 2015 में खान market.com नाम की एक e-commerce वेबसाइट launch करने का announcement किया था जो की एक legal case में उलज गई थी क्योंकि इसका नाम 65 साल पुराने खान market के नाम पर था उसके बाद ये launch नहीं हो पाई इतना ही नहीं सल्मान खान चिंगारी नाम के एक short video app के brand ambassador ही नहीं बलकि उन्होंने इस app में 13 million dollar का investment भी किया था नमबर 10 crypto token भारत का पहला crypto token अभीनेता और brand ambassador सल्मान खान द्वारा launch किया गया था सल्मान खान ने social media के जरिए फैंस को इसके बारे में इसकी जानकारी दी है नमबर 11 TV Shows 2008 में आए शो 10 का दम को सल्मान खान ने होस्ट किया था और साल 2009 के season के होस्ट भी यही थे इसके बाद 2010 से Big Boss season 4 से लेकर सारे season सल्मान खान ही होस्ट करते आ रहे हैं जिसमें हर एपिसोड में सल्मान खान 12 से 14 करोड रुपे चार्ज कर तो दोस्तों ये थे सल्मान खान के sources of income आप हमें comment box में comment करके जरूर बताइए कि सल्मान खान के इन में से कौन से income source से आज तक आप अंजान थे और like और share और subscribe भी करना है आपको चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अगले वीडियो में शुक्रिया